तो उसी तरह से हर लोग भेभीत है अभी लोगों को क्या चाहिए अभी लोगों को सुरक्षा चाहिए सीकुरिटी चाहिए डिजिटल मार्केट में लेकिन कितने लोगों के पास में ये सुरक्षा है मैं आप सबसे पुछना चाहता हूँ या जो लोग आपसे बात करते हैं उनसे यह सवाल कीजिए question राइच कीजिए yes digital market में आप हम हैं लेकिन क्या आपके पास सुरक्षा है आपका अगर कोई bank account खाली कर दे hacker आपके पास उसके लिए क्या उपाय है लेकिन on passive में 100% हम सुरक्षा की गारेंटी देते हैं कि यहाँ पर कोई भी परिंदा पर नहीं मार सकता है हम एक ऐसा digital market लोगों को देने जा रहे हैं हम ऐसी एरा का निर्बान कर रहे हैं तो पैसा यहाँ पर unlimited आने वाला है लेकिन पैसा आने से पहले उसका तीजोरी तो बनाना पड़ेगा तालाचा भी तो बनाना पड़ेगा नहीं तो आप देख रहे होंगे कि hacker लोग पूरा पर पूरा दम लगाये हुए है कि on passive को कैसे hack करे on passive के data को कैसे चुरा ले हम लेकिन उसके पहले ISR ने पूरी तैयारी कर ली है और on passive ecosystem बनाया है जिस ecosystem में आप कई layer से protect किये जाएंगे यहाँ पर कई layer होगे protection के लिए जहाँ पर कोई भी hacker यहाँ पर पर नहीं मार सकता है इसलिए कि हम blockchain technology से बंद है ताले में blockchain technology जो अभी Bitcoin, Ethereum coin देखते हैं वो जल्दी hack नहीं होता है तो हम वो भी यहाँ पर उप्योग कर रहे हैं यूज में ला रहे हैं जहाँ पर एक दुसरे का password या ID कोई hack नहीं कर सकता है चुकि जो password होता है blockchain technology में वो लाखों computer में एक साथ इंटर होता है और कुछी second में वो बदलते रहता है तो कोई भी hacker उसको hack नहीं कर सकता है तो ऐसे हम परिवेश का निर्मान कर रहे हैं तो दुनिया हम हमको हाथों हाथ लेने वाली है दोस्तों पूरी दुनिया यहाँ पर आने वाली है ऐसर ने क्या बोला हम यहाँ पर करोड़ों लोगों को करोड़ पती बनाना चाहते हैं हम 14 लाग 27,000 की वो बात नहीं करते हैं कभी भी हम on passive के founder सदस्य की बात नहीं करते दोस्तों वो यहाँ पर पूरी दुनिया में जो 97 परसेंट जो लोग है जो गरीबी रेखा के नीचे हैं उनको uplifting करना चाहते हैं हम humanity को uplifting करने की बात करते हैं इसलिए आज पूरी दुनिया हमारे साथ आने के लिए ततपर है इसलिए हमारे पास में पूरे दुनिया के बड़े से बड़े company देश की सरकारे हमारे साथ आये हैं हम लोग उने record इस बात में भी बनाया है कि दुनिया में अभी तक जितने भी Google है Facebook है Microsoft है इतनी बड़ी बड़ी company है जाइंट company है लेकिन उसमें किसी भी government का participation नहीं है लेकिन ह और हमलोग market में आने से पहले हमारे साथ कई देश की सरकारे काम कर रही है यह अपने आपमें गर्व की बात है दोस्तों हम लोग उने इसका record बनाया है है क्या record किसी company के पास नहीं है अभी तक दूस्तों तो यह भी अपने आपमे गर्व करने की बात है तो हम लोग जो साहित होते हैं कि अरे भाई, अब क्या हो Gऑ अब तो यतना लेट हो गया, यह बहुंगा वह फजी दंब डरना मना है दोस्तों इसलिए कि हमारे और आपके भविसी के लिए हैं कर दीन काम हो रहा है, तो कवं दरें? क्यों घब रहा हैं। जो आपके पास में समस्या है वो हर एक पास में समस्या है आप एक दूसरे से आप पुछिएगा तो आप से कहीं ज़्यादा बड़ा समस्या उनके पास में है आप देख रहे हैं कि अमेरिका में इहमंत भाई काम कर रहे हैं तो हो सकता है अमेरिका में रहते हैं उनके पास यहां पर हम समस्या पर problem पर focus नहीं करते हैं हम समाधान पर focus करते हैं और आसर हमेशा वहीं चीज चीद किये हैं वो कभी भी problem पर focus नहीं करते हैं डी, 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 ट्रिपल डी पर काम करते हैं, डू, डाइ, एंड डेफिनेटली, ऐसर हमारे और आपके भविश्य के लिए काम कर रहे हैं, कि जो आने वाली पीडी है, और हम लोग जो अभी बचे हुए हमारे समय हैं, हम एक बिलास्ता भरी जीवन बिता सके, एक राजा के समान हम सब यहाँ पर जीवन बिता सके, हम सभी यहाँ पर इंटरनेट पर राज करने वाले हैं दोस्तों, हम धर्ती पर राज करने के लिए जन्म लिये हैं, हम जो 97 डॉलर दिये थे, वो कमपनी ने वापस कर दिया, किसी को अंदाज भी नहीं था, हम लोग जो 143 डॉलर दे रहे हैं या 93 डॉलर दे रहे हैं, मैं पूरे विश्वास के साथ आपको बता सकता हूँ, यह सूद समेच कमपनी हम सब को वापस कर देगी दोस्तों आने वाले टाइम में, आप देखिएगा, लेकिन एक बार हम सब को अपने पॉकेट से हाथ निकालना होगा, मुठी खोलना पड़ेगा, और हम सब के आने वाले भविश्य के लिए, अपने financial freedom के लिए, एक बार आपको package by आखरी बार करना पड़ेगा, यह ज़रूरी है, तो एक बहुत बड़ा income का जरिया हाँ पर होने वाला है, मैंने पुरूब में भी बताया था, कि 60, 60 परकार के income यहाँ पर होने वाले हैं, अभी तो हम लोग एक परकार का income देख रहे हैं, कि आपका direct से 100% आएगा, जो first purchasing करेगा, और इसके बाद 25% आएगा, बस हम लोग इतने ही जानते हैं, लेकिन अभी यह तो on passive एक आइस बर्ग की तरह हैं दोस्तों, नीचे बहुत बड़ा पहाड़ है, और इसी को समझने में भूल किया था टाइटेनिक, जो पूरे शमुद्र में बिखर गया, यही भूल पूरी दुनिया के लोग on passive के बारे में कर रहे हैं, on passive को एक आइस बर्ग के तरह देख रहे हैं, लेकिन उनको मालूम नहीं है, कि इसकी जड़े कहां तक गई है, और कितना बड़ा चटान पहाड की तरह खड़ा है, और जो लोग भी दुनिया में हमसे टकराने की कोशिस करेंगे दोस्तों, वो चकना चूर हो जाने वाले हैं, उनका अस्तित्त बिलीन हो जाने वाला है, और उनको अन्तों गत्वा औन पैसिव में आने के लिए मजबूर होना ही पड़ेगा, दुसरा कोई उपाय नहीं है, है सर, एक अस्वमेग यग्य का आवाहन उन्होंने किया है, औन पैसिव रूपी यश्वमेग यग्य चल रहा है, और इसमें अस्वमेग में गोड़ा छोड़ा जाता है, जो जिस-जिस इलाके से होके गुजरता है, या तो आप हमारी आधिंता स्विकार करिये, नहीं तो आपकी अस्तिक्तों बिलीन कर दी जाएगी, जेस्ट लाइक आउन पैसिव में भी हमारा अस्वमेग गोड़ा छोड़ा गया है, जो पूरे देश में ही नहीं, पूरे विश्वमें हम जा रहे हैं हर कंट्री में, जो लोग हमारी जो अपर्चुनिटी है उसको स्विकार करते हैं, तो उनका वेलकम है, नहीं तो भीड़कम है, तो आप समझ सकते हैं कि मैं इस पर और ज्यादा टीका टिपनी नहीं कर सकता हूँ, चुकि ये कहीने कहीं हमारे कॉन्फिदेंसियल नीच की बात है, तो हम ही पूरे दुनिया में हम ही इंटरनेट होने जा रहे हैं, हमारा किसी के साथ प्रतियस परदा नहीं है, हम एक नया चीज लेकर के मार्केट में आ रहे हैं, किसी के साथ हमारा कॉंप्रिमिजन नहीं है, हम एक नया चीज लेकर के मार्केट में आ रहे हैं, और जब नया चीज लेकर के मार्केट में आता है, तो जुम का भी मैंने कल बताया था आपको कि तीन साल में जुम ने पिछले तीन साल में जब से कोरो운ा आया था कोविट तो लोगों को जरूवत लगा अर्वन अनलाइन प्लेटफ़र्म का और तीन साल में उन्होंने थीन लाख करोर डॉलर उन्होंने revenue generate किया था तो आपको क्या लगता है कि हमारा यहाँ जो O Connect platform में है जिस पर हम लोग meeting कर रहे हैं ये दुनिया में सबसे अच्छा feature लेकर के आया है हमारा कोई मुकाबिला नहीं है किसी के साथ तो इसको भी हाथो हाथ लेने वाले हैं दोस्तों कल आपने साड़े आठ बजे के platform पर दिपेन तुरनिया भाई को आपने देखा था वहाँ पर जब वो PPT sharing कर रहे तो कितना बढ़िया लग रहा था imagine तो एक कल का हमारा साड़े आठ बजे के session में परियोग भी था और एक अच्छा अनुभव भी था जो दिपेन भाई ने कल वहाँ पर दिखाया तो दोस्तों यही चीज़ है हम यहाँ पर under construction है on passive में कभी भी यह पूर्ण नहीं होगा आपको हर दिन नई नई चीज़े देखने के लिए मिलेगी on passive में और आप उस चीज़ को अनुभव करेंगे हम इसलिए वारल हो सकते हैं कि हम दुनिया में ऐसी चीज़ लेकर क्या रहे हैं ऐसे ऐसे हम लोगों ने record बना दिया है जो आज तक कभी भी internet के इतिहास में या किसी भी traditional market के business की इतिहास में इस तरह का record नहीं बना पाया है आज तक किसी company ने दोस्तों अगर हम record की बारे में बात करें तो आप जानते हैं कि हम born before unicorn हो चुके हैं हम आने से पहले unicorn हैं आप Google में उसकी तलास भी कर सकते हैं दुसरा हम अगर record बीट करने की बात कहें तो हम market में आने से पहले 14,27,000 लोग हम पहले से यहां पर हैं जो किसी company को यह हासिल नहीं हुआ है हम तीसरी अगर बात करें कि हम क्यों better हैं लोगों से दुनिया में जितने भी product है हमने record बनाया है कि दुनिया में कोई भी company मार्केट में आने से पहले अपना data center नहीं बनाया है मार्केट में आने के बाद ही उनका data center बना है कुछ 3-4 कंपनिया हैं लेकिन हम लोग market में आने से पहले खुद का डेटा सेंटर बना लिये हैं एक नहीं चार चार ये भी अपने आप में एक रेकॉर्ड है दोस्तों